एससी जेई, नॉटिफिकेशन दोहजार एकीस, सीनियर सेक्षन इंजीनियर दोहजार एकीस, आई एर एमेस कब और आररवी जेई कब, कब तक आपका परशासन ऐसे चलेगा, हर चीज को लेकर आप डिस्कुस करने वाले और बिगेट पॉट्टेक्ट होने वाला है, जल्दी से जल मंडे को, नमस्कार दोस्तों, अब लोगों स्वागत है, टेक्निकल एक्जाम में, हर जगे कभी भी इंजीनियर ही मार खाता है, नन टेक वाले आगे निकल जाते हैं, इंजीनियर पीछे चले जाते हैं, किसी भी वैक्निस को देखा जाए, तो इंजीनियर हमेसा, सस्टी में देखा जाए, सस्टी हर एक्जाम को एक प्रॉफर वे में करा रही है, बट junior engineer बहुत पीछे चल लई है at least एक साल तो पीछे होई गई है एक साल और एक साल से और जादा भी पीछे होने वाली है तो junior engineer 2021 का notification अभी तक नहीं out हुआ है और ये लेकर student पे इतना जादा question आ रहा है इतना जादा question आ रहा है कि कब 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 तो बताना बहुत मुस्किल है क्योंकि जितना आप लोग उनको mail करोगे जितना tutor पे आप trend कराओगे उतने जल्दी आपको positive result मिलेगा otherwise आपको junior engineer 2021 लेट पे लेट हो सकता है और बहुत जादा लेट हो जाएगा तो आपको कल 11 am पे बहुत बड़ा tute करना है आपकी को tute करना hashtag sscj release notification hashtag other उसके बाद आपके senior section engineer की बात करेगा release करो senior section engineer की job आईरमेस release करो यह सारी engineer के post जो engineer बेट कर रहे है बहुत दिनों से यह तीन department ऐसी यह ना delay पर delay delay पर delay होती जारे इंजिनियर की blood खा जा रही है खूल पी जा रही है government और चाहिए कि इनको अच्छे बाद इंजिनियर कैसे अच्छे इंजिनियर मिलेंगे frustrate कर दी हो तुम लोग इसलिए बहुत बड़ा tute करना पड़ेगा जैसे railway student ने group D और NTPC वालों ने किया आप इंजिनियर को उठना और जागना पड़ेगा तभी कर कुछ कर पाऊगे अधर्वाइस यह सब खा जाएंगे बैकेंसी जहां आपके 800-900-1000 बैकेंसी आती तो ओके गाइस तो नोटिफिकीशन, SSCJ, IRMS और आपके सीनियर सेक्षन तीनों आना चाहिए जल्दी से जल्दी आना चाहिए चलिए वीडियो में मिलते हैं बाई-बाई एंटेक केयर गाइए